वंदे मातरम साथियों, bhakt prahlad के पिता राजा hiranyakashyap के बारे में एक प्रचलित कथा हम सबको पता होगी कि उन्होंने यह वरदान मांग लिया था कि उनकी मृत्यु ना दिन में हो ना रात में, ना घर के अंदर ना घर के बाहर, ना आकाश में ना धरती पर, ना किसी अस्त्र से ना शस्त्र से, ना कोई मानव उन्हें मार सके, ना देवता और ना कोई पशु। और साथ में साल के 12 महीनों में से किसी भी महीने में नहीं। तो जब उनका अंतिम समय आया तो स्वयं भगवान vishnu ने उसका उपाय किया और उन्होंने नरसिंह का अवतार लिया जो मनुष्य और पशु के बीच में थे। और समय था गोधूली, जो दिन और रात के बीच का समय होता है, और उन्होंने hiranyakashyap को अपनी जांघ पर बिठाया और घर की दहलीज पर बैठकर, यानी ना अंदर ना बाहर, ना धरती पर ना आकाश पर, और बिना किसी अस्त्र शस्त्र के अपने पंजों से उसके सीने को फाड़ दिया। लेकिन ये महीना कौन सा था? ये था 12 महीनों से अतिरिक्त महीना, 13वां महीना, जिसे adhik maas कहा जाता है। अब ये adhik maas क्या है? यह Hindu Panchang या हिंदू Calendar की बहुत इंटरेस्टिंग और ज़रूरी कैलकुलेशंस में है। हम जानते हैं कि सूरज के आसपास धरती अपना रेवोल्यूशन पूरा करने में 365 दिन और 6 घंटे का समय लेती है, यानी 365 डेज 6 आवर्स। और चंद्रमा का वर्ष पूरा होता है 354 दिन, यानी 354 डेज और कुछ और घंटे। यानी कि एक वर्ष सूरज का और एक वर्ष चंद्रमा का अगर मिलाएं तो लगभग 10 दिन का अंतर पड़ जाता है, यानी 3 वर्ष के बाद लगभग एक महीने का फर्क पड़ता है। इसीलिए उन दोनों कैलेंडर्स को पूरा करने के लिए हिंदू Calendar में हर 3 वर्ष के बाद एक महीना जोड़ दिया जाता है, जिसे adhik maas या अधिमास भी कहा जाता है। इसे malin maas भी कहते हैं, क्योंकि ये माना जाता है कि इस महीने में कोई शुभ कार्य या नया कार्य नहीं शुरू किया जाता। पर एक और कथा प्रचलित है कि सभी देवताओं ने इस महीने को अपनाने से मना कर दिया, इसलिए vishnu भगवान ने कहा कि इस महीने को वो अपना नाम देंगे। अब चूंकि भगवान vishnu को पुरुषोत्तम भी कहा जाता है, तो इसे purushottam maas भी कहा जाता है और इस महीने में भगवान vishnu की पूजा की जाती है। एक कैलकुलेशन के हिसाब से adhik maas हमेशा 32 महीने और 16 दिनों के बाद आता है, तो इस वर्ष sawan के महीने के बीच में यह adhik maas आ रहा है। आपने भी देखा होगा Calendar इस बारी sawan का महीना 60 दिन का दिखा रहा है। ये adhik maas 18 जुलाई से शुरू होकर 16 अगस्त तक रहेगा।
लेकिन क्योंकि ये सावन का महीना है और भोलेनाथ से सीधा-सीधा जुड़ा हुआ है, तो इस adhik maas को शुभ भी मान रहे हैं कि इसमें vishnu जी की और shiv जी दोनों की ही पूजा की जाएगी। तो आप सबको इस adhik maas की भी बहुत-बहुत शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।